अहुल गांदी ने कहा था कि हम दस दिन के अंदर किसान का पूरा करजा माफ कर देंगे। लगता और क्रैसी के लिए काई उपकरान फ्री में मिलते हैं और इसलिए देश समझ चुका है किसान जाग चुका है नमस्कार दनी उस देख रहे हैं मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया तो चुनावों की सरगर्मियों के बीच आपको बता दें इंडियन नेशनल कॉ कॉंग्रेस पाटी ने अपना गोशना पत्र जारी कर दिया है जिसको नाम दिया गया नयाए पत्र इसी बीच जनता से बात करेंगे सबसे पहले इनका जो है वो गोशना पत्र सामने आया है कई सारी बाते कही गई है कॉंग्रेस पाटी की तरफ से कि उस पर जनता क्या कहती तुरंत बाद आईए इस समय दमों में हम मुझूद हैं और यहां की जनता हमारे साथ है उनसे बात करेंगे कई सारी एहम बाते आपको पता दें कॉंग्रेस ने जो अपना गोशना पत्र जारी के जिसको नयाए पत्र वो कह रहे हैं कि 23 करोड लोगों को गरीबी रेखा से बाहर निकालेगी कॉंग्रेस पार्टी कॉंग्रेस पार्टी ने कहा आने वाले दस सालों में अगर उनकी सत्ता आती है तो दस साल के अंदर 23 करोड लोगों को गरीबी रेखा से बाहर निकालेंगे ये उन्होंने कहा है प्रमुखुन का मुद्दा है उसके अलावा अगर बात कि जाए तो और कही सारी बाते कही गई यहाँ पर राहुल गांदी की तरफ से कही गई फिर से वही चीज रिपीट की गई कि मोधी सरकार जो है वो लोगतंतर को खत्रे में डाल रहे हैं हम कॉंस्टिटूशन को बचाने का काम कर रहे हैं उसके लावा और के यहाँ पर गरंटिया जो है वो दी गई है आपको पता दे ये भी कहा गया जातिकत जनगनना करवाई जा अब यहाँ जो लोग मुझूद हैं इनसे बात करेंगे किसान लग रहे हैं वैसे दो देखने से बात करेंगे इनसे क्या नाम है आपका हरिस्चंद पटेल हरिस्चंद जी क्या काम करते हैं किसान ही है जी जी अच्छा तो ये बताएए सबसे पहले अभी जो गोशना पत्र आया है कॉंग्रेस पार्टी का तो आप क्यूंकि किसान है तो किसानों के मुद्दे से ही शुरू करूंगा उन्होंने का है मैस पी लेंगे और किसानों की करजमाफी करने का काम करेंगे प्रमुक किसानों के लिए उन्होंने का है किसानों ने किनाते भरोसा करेंगे कॉंग कि दॉल गांधी ने कहा था कि हम 10 दिन के अंदर किसान का पूरा कर्जा माँप कर देंगे दो लाख रुपे उनकी सरकार जरूर बदल दी और 2023 में आप देखिए किसानों के आधार पर हम भारती जंदापाटी सरकार बन गए यदि वो लोग उस समय किसानों का करदा माफ कर देती तो निश्यत रूप से उनको भी फायता मिलता मगर वो कहते कोछें करते कोछें इसलिए हम लोगों को उन अब मोहन यादाव जी आ गए हैं मोहन यादाव जी की सरकार 2000 रोपे बोवी देखिए इस प्रकार हम लोगों को 12000 रोपे साल भर में मिल जाते हैं जिससे हम लोग समय पर खादवीज ले ले लेते और हमां किसानी करने में सुभिदा होती फिर आपके पास आओंगा बहुत को 23 क्रोड लोगों को गरीबी रेका से कॉंग्रेस बाहर निकालने का बादा कर लिए हैं और कॉंग्रेस रियल्टी में तो कुछ करती नहीं है रियल्टी में तो इनका कोई काम होता नहीं है बस फाइलों में बोलेंगे घुशनापत में जारी करेंगे बाकि अब रियल्ट जातिगत जनगर्णा की भी बात कही है कॉंग्रेस पार्टी की तरब से अगर हम सत्ता में आते हैं तो जातिगत जनगर्णा करवाईगे। देश को तोड़ने का काम करते हैं पहले धरम के नाम पर लड़वाते रहे राम मंदर के लिए अफबाद बताते रहे भगवान राम को इलने सुईकारा नहीं इसी प्रकार ये तो इनको इनको देश सिर्फ सरकार में आना है हमाँ आपको ना इनको किसान की चिंता है ना देश की सरकार हैं वहां देख लो आप कहां हो रही जादी के जड़ना होने नहीं चाहिए देशित के लिए लाब दायक नहीं है जो अभी विवस्ता संभीदान में चल रहे हैं उसी विवस्ता पर यह देश चलना चाहिए जिससे हमारा देश आगे बढ़े मोदी जी के नि हमेसा से वो एक दूसरी जातियों को आपस में ऐसे और सासं कर रहे हैं अजई dział आपका क्या नाम हूं से पूरा जैशर जी करेंबाद में और? करेंगें कि दश्क आऔर आगे भी रष्षक करेंगे देखो कांगरेस पाइटी सब जूटे बादे करती है मोधीजी ने पांक साल के लिए रासन फीरी कर दिया है सभी समाई पर सभी रासन मिलता है एक प्या नहीं लगता और किसान् समानने दिया अती है समाई पर प्री में मिलते हैं यह सब सब्सीटी मिलती है इसलिए मोधी की गारंटी में मोधी सरकार बनेगी स्री राम पटेल सीता नंगर आप बताइए कॉंग्रेस के इसमें कॉंग्रेस सरकार तो बहुत गड़ा बड़ है इसलिए है कि 2016 में उर्दों की खरीदी करी पर उसके बाद सरकार बदल गई सिवराज सिंग की आ गई तो इसलिए हम लोगों ने औरदा बेचा तो हमारे औरदा चपन के भाव के खरीद भाई तो इसलिए उसने औरदा की फेडेंग हो गई तो उसके बाद 36 के पैसे डिले हमारे चार पाँच लाग का नुक्तान है आज की बोल रहे थे हम बुक्तान करेंगे बीजेपी की सरकार सिवराज सिंग बन गए तो हमने हाई कोट में केस भी लगाया तो पैसे नहीं मिले हमारे गाओं के पंदरा लाक रुपे और हमारे चाल लाक रुपे नहीं मिले करजा माफी का आगया जो 2018 विदान सबा चुना में गा था कि किसानों की करजा माफी करेंगे कि किसानों का करजा नहीं हुआ माफ कांग्रेस नहीं किया है आप आए आपका क्या नाम है विज्य जहां अगर बात की रहे हैं एक तरफ जो मुद्धे भी चल रहे हैं एक और मुद्धा हाईलाइट हो रहा है आप रोबर्ट वाड़रा को जानते हैं रॉबर्ट वाट्रा प्रिंका गांधी के पती नहीं हम नहीं चलिए आप इस मैनिफेस्टों पर बता दीजिए 23 करोड लोग उन्होंने कहा है दस साल के अंदर हम गरीबी रेखा से बाहर निकालेंगे कॉंग्रेस पार्टी नहीं ये कहा है क्या है इस पर आप वो तो नहीं सवाल ये उठ रहा है कि वो सीट गांधी परिवार अपने ही पास क्यों रखना जाता है क्या कोई और कैपबल नेता नहीं है कॉंग्रेस पार्टी के पास पहले सोनिया गांधी फिर राहूल गांधी प्रेंका गांधी अब उनके पती रॉबर्ट वाडराब उनके बच्चे भी तैयारी कर रहे है तो क्या एक ही मतलब वो परिवार वाद से क्यों नहीं निकल पा रहे हैं भाया मैं आपको बता हूँ अकेले एक सीट की बात नहीं है गांधी परिवार के लिए वो हर सीट उनकी अनुसार ही बट रही है वो चाहते हैं कि हमारे उनके अलावा उनके रिस्तेदार नातेदार परिवार अभी तक तो परिवार चलता था अब वो अपने वेनेव को भी लेकर आ गए अब कल के दिन है किसान जाक चुका है कभी भी अब गांधी परिवार हो चाहे कॉंग्रेस परिवार हो अब यह किसान और गरीब मजदूर इनको बोट करने बाला नहीं है चाहे रॉबर्ट बार्डा में टीसे लड़ने वो जाएंगे तो जैसे राहूल मजदूर जब घराएंगे हो ऊसे गरढ़ी इसलिए ने कर मजदूर को बोटे गोरी और गांधी छोंने में माटने करने हिए को का करने हैं हमाई मोधी जी जो है मोधी जी देश चला रहा है महलाओं के बार हम उन्हें नारी सक्ति के लिए कितना काम करिया अभी उन्हें 33% आरक्षल कर दिया, 3 तलाक का उनके महिलाओं के हित में ख़तम कर दिया कितना महिलाओं के हित में काम कर रहे है गारों गारों बच्चियों को पढ़ाने के लिए सुभिदाएं दे रहे हैं हर चीज दे रहे हैं वो, मोदी जी तो अब बताओ, अब बो किया रहा हम महिलाओं का हित करेंगे, उनने क्या महिलाओं का अभी खुद को पहले तो परिवार बसा ले, परिवार बसा के देखें, इसके बाद वो देश का आगे कुछ काम करेंगे, तो उनको अनभाव लें पहले, अभी उनको अनभाव नहीं है, अब आपने पूरी चर्चा सुनिये और साथ साथ रॉबर्ट वाडरा को ले करके जो नीज आ रहे हैं जो खुद रॉबर्ट वाडरा ने कहा कि हाँ मैं तेयार हूं मैं यहां से चुनाव लड़ना चाता हूं मेठी से उस पर भी कही सारे सवाल उठे उसको लेकर भी आपने प्रतिक्रिया जनता की सुनिया बापकिस पूरी चर्चा से जो भी राय हो आप जुरूर हमार से क्वेंड बॉक्स में शेयर करें और देखते रहें धन्यूस पर जनता का सर्वे